आज जो बात करेंगे दिल्ली बूमेन वसर्स बेंगलोरु बूमेन्स के बीच में आज रात को जो आपको महा मुकावला फाइनल देखने को मिलने वाला है दोस्तों हाई वोल्टेज मुकावला रहेगा प्रेशराइज मैच रहेगा जो टीम प्रेशर को हैंडल करेगी अच्छे से वही टीम जहाँ पर जीत जाएगी दोस्तों ठीक है दिल्ली का होम ग्राउंड है क्योंकि जे जो मैच हो रहा है वो अरुन जेटली स्टेडियम दिल्ली में हो रहा है तो दिल्ली को होम अडवांटेज रहेगा और दिल्ली बैसे भी फेवरेट टीम है क्योंकि दोस्तों जहाँ पर दिल्ली और बैंगलूरू का अगर मैं हैट टो एड की बात करूँ तो आज तक जितने भी डवलूपील हुए है आज तक बैंगलूरू दिल्ली को नहीं हरा पाई है और अगर फाइनल में हराती है तो जे एक बहुत बड़ा दोस्तों सर्प्राइज रहेगा ठीक है और आज मैं आपको दोस्तों सच्चाई बताने वाला हूँ जो कि कोई जूट्यूबर आपको नहीं बताता है क्योंकि आगे IPL भी आने वाला है 22 मार्च को IPL का आपको फर्स्ट मैच देखने को मिलेगा चिन्य सूपर किंग और RCB के बीच में दोस्तों और आपको सच्चाई पता होनी चाहिए जो मैं अभी आपको बताने वाला हूँ क्योंकि आपको जहां पर दोस्तों बताया जाता है 25 करोड दोस्तों क्या 25 करोड आपको दिया जाता है नहीं आपको फर्स्ट प्राइज अगर आप फर्स्ट नंबर पर आओगे तब आपको 1.5 करोड दिया जाएगा जिसको इन्होंने बहुत छोटे छोटे अक्षरों में लिखा है ताकि आपका जहां पर अटेंशन ना पड़े आपका जो ज़्यादा फोकस रहे इसको देखकर आप टीम लगा लो ठीक है जे कहीं न कहीं एक मार्केटिंग होती है जे आपको ध्यान में रखना चाहिए और आज आपको मैं बताऊंगा कि बाई ग्रैंड लीग में जीतना कितना असान है और कितना ज़्यादा टफ है दोस्तों ठीक है क्योंकि आगे IPL में आपको 50-50 करोड जहां पर देखने को मिलेगा 60-60 करोड आपको देखने को मिलेगा तो कहीं अपना बैंक बैलन्स खतम ना कर देना इसके चकर में देखो मैं बुराई नहीं कर रहा कि मत खेलो जा ऐसा है वैसा है पर आपको पहले जो मैंने कल्कुलेशन की थी मैंने आज से कम से कम एक वीक पहले आपको एक वीडियो डाला था उसमें मैंने ये रियल्टी आपके सामने रखी थी पर किसी ने भी उस वीडियो को शायद सीरियसली नहीं लिया था फिर भी मैं बता रहा हूँ क्योंकि आगे IPL आएगा तो अपना थोड़ा bank balance बचा कर रखना खेलना है as a fund के लिए खेलना है दोस्तों ऐसा आप अगर इसको एक job मान लो जब पैसे कमाने का धंदा मान लो जे आपकी गलत फहमी है दोस्तों लुट जाओगे बरबाद हो जाओ ऐसा आपको कोई यूटूबर नहीं बताने वाला ठीक है क्योंकि फर्क पढ़ता है अब मैं बताओंगा मैं अपनी audience को अगर बोल रहा हूं कि जे खास करके दोस्तों grand league के लिए हैं अभी तक तो आपने पढ़ भी लिया होगा कि क्या है dream 11 में पैसे लगा कर आपके जीतने की संबाबना 0.0000006767 है दोस्तों ठीक है 667% है दोस्तों मतलब 1% भी नहीं है दोस्तों और वही इस से ज़्यादा तो आपकी संबाबना है UPSC पास करने की ठीक है जिसकी संबाबना रहती है 0.2% दोस्तों तो जे एक reality है एक सच है आपको मानना है मानो नहीं मानना है IPL आते हैं चले जाते हैं हर साल World Cup आते हैं चले जाते हैं आप Dream 11 को इंस्टोल करते हो टी में लगाते हो फिर डिलीट करते हो फिर से IPL में इंस्टोल करते हो तो ऐसा ही आपका ही सालों से करते आ रहे हैं यह एक रियल्टी है जो मैंने अभी आपको बताई है दोस्तों जे शीशा है आपको इसमें अपना मू देखना चाहिए कि हम जे करते हैं जा नहीं करते हैं भाई खास करके जो मैं आपको बताना चाहता हूँ जे Grand League बालों के लिए हैं दोस्तों जो आपको बड़े-बड़े जूट्यूबर जो है आपको सुपने दिखा देते हैं बड़े बड़े आपको जहां पर बताए जाते हैं आप 2 करोड जी जाओगे एक करोड जी जाओगे पर असल उसका परदे के पीछे की रियल्टी को कोई यूट्यूबर आपको नहीं बताता है कि आपकी जहां पर जीतने की चांसे कितने हैं दोस्तों ठीक है जीतने के चांसे को win करते हैं जे एक reality है और इसी को सविकार कर लो नहीं तो बरवाद हो जाओगे ठीक है 20-20 टीमे लगा कर 10-10 टीमे लगा कर 15-15 टीमे लगा कर पता नहीं कितना हार जाओगे तब जाकर 2-3-4 साल बाद एक grand league लगेगी जाका ठीक है तो जे में रखना मेरी बाद को हाँ अगर रेल में पैसा कमाना चाते हो दोस्तो तो head to head एक अच्छा पिक है small league आपके लिए एक best है आपको हराना 3 बंदों को है आपको 4 बंदों को हराना आपको 20 बंदों को हराना जा आप mini grand league खेलो दोस्तो जिसमें एक लाख बंदा participate कर रहा है जा फिर आप 50 जार की लीग खेलो आप 1200 की लीग खेलो जिसमें 1200 candidate खेल रहे हैं भाई आप बहाँ पर निशाना लगा रहे हो जहां पर already आपके chances बहुत ज़्यादा कम है जहां पर lucked side game चलता है आप उस grand league को win करना चाहते हो जहां पर भगवान की आपकी विशेश कृपा होनी चाहिए आपके उपर ठीक है तो जिध्यान में रखो जे reality आपको कोई नहीं बताता है दोस्तों मैंने सोचा आप कहीं पागल ना हो जाओ इसमें IPL में और WPL के इस final में की भई final तो जीतना है final तो जीतना है हम 20 टीम में लगा देंगे हम 40 टीम में लगा देंगे ठीक है तो जे ध्यान में रखो भई तो जहाबर 0.5 जो पॉइंट होता है ना 0.5 ड्रीम 11 का पॉइंट उसमें भी जो टीम से है ना आप लाखों में चले जाओगे अगर माल लो आप टोप 100 में हो पूरे 20 ओबर होगे एक टीम के आप टोप 100 में रहे फिर से आपके जो दूसरी टीम के उसके भी 20 ओबर होगे ठीक है और आपको फर्क जो पढ़ा ना 0.5 का फर्क पढ़ा तो दोस्तों आप 100 से पता कितना चले जाओगे आप 100 से लगबग चले जाओगे 5000 पर और ये मैंने खुद फील किया हुआ है मैं तब ही बता रहा हूँ ऐसा कोई नहीं आपको बताने बाला सभी चाहते हैं कि बस आप लगे रहो हमारी वीडियोस देखते रहो और पागल बनते रहो चूतिया बनते रहो हाथ में कुछ लगने वाला नहीं है भाई मैं क्यूँ बोलता हूँ अपनी टीम से खेलो मैं भी तो बोल सकता हूँ आ जाओ जहां पर यह हो जाएगा बो हो जाएगा कुछ नहीं हो गा भाई ठीक है जीतना होगा एक टीम से जीत जाओगे जिस दिन ज इतना होगा लगा लो जितना जोर लगाना है भाई ठीक है क्योंकि ये रियल्टी है इसको जितना अपना होगे उतना ही अच्छा है ठीक है हाँ बाकी बाई small league head to head three member four member जो कम leagues है वो आपके बाई ने already win करके रखे हुई है और जो बाई comment में screen shot बो बोलते हैं screen shot मागते हैं कि आपने क्या किया हो पहले तू तो जीत ले अरे तुम क्या जानो मेरे बारे में पहले तू जे बात है ठीक है मैं परदे के पीछे हूँ ठीक है जिस दिन सामने आया बोलती बंद आपकी हो जाएगी फिर फाइदा कुछ होने नहीं बाला simple सी बात है ठीक है हम चाहते हैं कि यह ऐसी फिल्ड है जहां पर क्यूं बडावा देना है पर समझना नहीं है किसी को भी कि इसको as a fund के लिए खेलो फाल्टू में इसको career बनाने की जूरत नहीं है ठीक है ना पर यह बाते समझ आएंगी आपको अभी नहीं आएंगी आएंगी कुछ को समझ आ चुकी है पर आ आपको भी आजाएंगी जैसे IPL खतम हो जाएगा वर्ल्ड कप खतम हो जाएंगे सब कुछ खतम हो जाएंगे आपको भी आजाएंगे ठीक है ना तुझे ध्यान में रखा करो फाल्टू के लोगों के टेलीग्रामों के चक्र काट रहे हो इदर उदर गुस रहे हो ऐसे ही क अपको भी बताए आपipो फूद को टीम लगाओगे तो जित ओगे जार जो आपको टीम दे रहा है पहले चूटि या Hello बो तो जी जाए कि समझते क्यों नहीं हो इस बात को मेरी आरज किभी हो चिला-चिला कर बताओं कि आप खुद से तुने दिया है जिस बंदे को टेलिग्राम बाले को क्या इतना तो सोच कि वो 40,000 तुछ से लेकर गया है वो करोड़ पती अगर खुद ही है तो वो तुझे टीम क्यूं देगा खुद अपनी टीम लगाएगा और हर दिन करोड़ पती बनेगा हर दिन करोड़ पती बनेगा य जब जे ऐसा एक दिमक जैर है ना मैं सच बता रहा हूं जे मेरी द्यान से चुना कहियों को बहुत बगवास लगरी होगी तो गेट आउट हो जो अभी जिसको भी ना मेरी बाते बगवास लगरी है वो निकल सकता है क्योंकि मैं कड़बा बोलता हूं पर सच बोलता हूं फ पार मैच हार जाओगे एक मैच जीतोगे पांच मैच हार जाओगे इस तरह की तो सचुएशन रहती है ठीक है और मैं अगर आपको बोलता हूं कि अगर आपको ग्रैंड ली खेलनी है ड्रीम लेवन खेलना है तो पहले जे बात को नोटिस कर लो कि मेरे रिसेंट के पिछले दस मैचों में मेरा रिकोर्ड क्या है वाई जा मैं एक मन्त से ड्रीम लेवन खेल रहा हूं और एक मन्त में मैंने कितना पैसा हा रहा है और एक मन्त में मुझे क्या मिला है पहले इसकी कल्कुलेशन कर लो फिर पता चलेगा कि आप कितने पानी में हो और क्या कर रहे हो जहा डुबा रहे हो जब पैसा बना रहे हो 99% लोग तो जहां पर पैसा गवाते हैं 1% है जो कमा रहा है वो किस तरह से कमा रहा है वो head to head small league 3 members से कमा रहा है और जो 0.001% है वो grandly को win करके लाखो करोडो कमा रहा है दोस्तों जे simple सी theory है और कुछ भी नहीं है बाकि दोस्तों अपनी अपनी मर्जी अपनी अपनी सोच है मेरा मैं दोखो मैं इसलिए नहीं बुकवास करता है इसलिए नहीं कुत्ते की तरह बोंकता रहता है आपके आगे कि बाई मैं जो मेरे साथ जुड़े हैं जो मेरे बाई हैं जो मेरे साथ जुड़े हैं आज से नहीं जुड़े सालों से जुड़े हैं तो वो दो खाना खाएं वो किसी के चकर में आकर ना फस जाएं वो किसी के बोलने पर टीम ना लगा लें कि भाई जे टीम लेकर जा तू जीत जाएगा जा फिर किसी को पैसे ना मर्यादा पार कर दी है ठीक है न तो इससे अच्छा है समझेने वाले को इशारा काफी भाई तो ध्यान में रखना ठीक है तो IPL देखो मज़े से देखो खुश हो एंजोई करो मैच को ठीक है न ऐसा तोड़ी है यार अपना काम करो अपना करियर देखो अपना तो आप अगर पैसा कमाना चाते हो पैसे से पैसा कमाना चाते हो तो यह कोई बिजनस थोड़ी है यार यह बिजनस नहीं है यह एक आपका as a fund के लिए है ठीक है न एक source है जिसको काफी लोग as a business street करने लग पड़े हैं कि भई नहीं जहां से ही घर चलाना है ऐसा नहीं होता है भई हाँ अगर आपको करना ही है पैसा इंवेस्ट तो भई पैसा इंवेस्ट करना है वड़िया जगा है market में पैसा इंवेस्ट करो share market में आओ mutual fund में करो SIP करो ठीक है आप stock में trading करो intraday करो swing trading करो आप option trading करो अगर आप बहुत ज़्यादा risk कर लेते हो option trading करो ठीक है future करो पर नहीं और काफी रास्ते हैं अगर और भी ज़्यादा चुल मची हुई है forex करो अगर उस तो भी ज़्यादा चुल मची है तो भाई crypto में चले जाओ ठीक है ना भाई बहुत कुछ है दुनिया में पर निकलो तो सही बस dream 11, dream 11, dream 11 जहां सही हमें करोडों करोणे आप भाई आप बहां पर लड़ाई लड़ रहे हो जहां पर आपके chances जीतने के एक प्रेजेंट भी नहीं है तो कैसे आप जह उमीद लगा कर बैटे हो कि हम आज नी तो कल एक करोड़ जी जाओगे क्या पता आपको दस साल लग जाए क्या पता आपको पांस साल लग जाए क्या पता आपको एक साल लग जाए क्या पता आपको एक दिन लग जाए तो इसलिए चुपी रहता हूँ देखो दोस्तों जे मैच है साड़े साथ बजे आज होगा ठीक है ध्यान में रखना और हाई बोल्टेज मुकावला है फाइनल मैच है आपको भी पता है मुझे भी पता है सारी दुनिया को पता है फिलाल के लिए जो है हैड टो एड में भी आपो देख रहे होंगे कि दिल्ली फेवरेट टीम है ठीक है और अगर बैंगलूरू बुमेन की बात करूँ तो जहां पर अभी तक हरा नहीं पाई है इसको ठीक है पर जे भी आपको नोटिस करना पड़ेगा कि बैंगलूरू बुमेन ही एक ऐसी लोती टीम है जो मुंबई सेवी कवी नहीं जीती थी उसने मुंबई को एक बार हराया फिर दूसरी बार फिर से हराया और बाहर भी कर दिया तो जे भी मत सोचकर बैठना कि बैंगलूरू दिल्ली को भी नहीं हरा सकती ठीक है तो यह बात है ध्यान में रखना दोस्तों यह किर्किट है फेंटेसी है कुछ भी हो सकता है बागी दोस्तों अगर आपको रिकोर्ड स्टैर्स जानने होते हैं वो आपका भाई है ना आपको बताने के लिए फाल्तु के चक्रों में क्यों पढ़ते हो हमेशा हर मैच के स्टैर्स रिकोर्ड और ऐसा भी नहीं है मैं ज़्यादा से ज़्यादा डेटेल आपसे शेयर करता हूँ ताकि एक आप अच्छी टीम बना पाओ अगर आप हैड टो एड स्मॉल लिग त्री मेंबर खेलते हो एक अ रैंक टोप 10 से सिधा 1000 जा 2000 जा 3000 में चला जाएगा दोस्तों 0.5 से 0.5 से और अगर आप 5-10 पॉइंट नीचे हो तो फिर आप खुद ही सो सकते हो कि कहां तक आप पहुंच सकते हो दोस्तों ठीक है तो जे रेल्टी है सविकार करो रिसेंट मैच दोस्तों जो इस पिच पर ह हुए है ठीक है गुजरात के रिसेंट के मैच देखो गुजरात और जुपी का मैच हुआ था लो स्कोरिंग था आठ विकट स्पिनर ने लिए और दोस्तों जहां पर ना जो डिली का मैच था जो पीछे गुजरात बाला जहां पर भी स्पिनर ने अच्छी विक्टन ली थ पर कहीं न कहीं लास्ट के तीन मैचों की अगर हम बात करें तो तीनों के तीनों मैच दोस्तों लो स्कोरिंग देखने को मिले हैं ठीक है पर हाँ अगर दिल्ली पहले बैटिंग करता है तो कहीं न कहीं दिल्ली अच्छा करके जा सकता है क्योंकि उनकी देखो दिल्ली की स्ट स्ट्रेंथ क्या है दिल्ली की स्ट्रेंथ है मेगल एनिंग और शिफाली वर्मा और रोडरिक्स जे तीन प्लेयर है अगर इनको निप्टा लिया गया तो दिल्ली की हाल है टाइट है दोस्तों सिंपल सी बात है और पूरे इस डवल्यू पील में अगर सबसे बढ़िया जो ज आन में रखना बाकी टी ट्वांटी की अगर बात करें इस पिछ पर टोटल मैच इस पंद्रा हो चुके है आठ बैटिंग फर्स्ट ने जीते है इस तरह से बाकी अगर बात करें देखो जो सेकंड में अगर आपके बैटिंग सेकंड जहां पर सेवन देखने को मिल रहा है तो जे इस में पांच मैच वो है वर्ल्ड कप के पहले के ठीक है डवल्ड कप के वर्ल्ड कप से भी पहले के ठीक है न और अगर बात करें दो मैचों की दो मैच ही जीती है डवल्ड पील में बैटिंग सेकंड दोस्तो ने तो आठ मैच जो है बैटिंग जो है आपका जीता है ठीक है और अगर मैं बात करूँ दोस्तो जहां फर फिरस्ट इनिंगacie आवरेज सकोर की तो दोस्तो जहांपर 60 के आसपास जो है रहता है आवरेज सकोर दोस्तो ठीक है और स्कोरिंग बैटर्न भी आपके कोली के लिए ठीक है आरसीघी खेलेगी हम समरीती मना लेगी को लिए कि वह कोली तो जीत नहीं पाता रसीवी को में फिक है आईपिल में तो क्यों ना जे बूमें आईपिल में हम बैंगलूरू वाले जी जाए थीक है तो ऐसा हो सकता है जस्त मुझा कर रहा हूं दोस्तों ऐसा कुछ नहीं है बाकि बैंगलूरू भी जीतना चाहेगी क्योंकि काफी आगे पहुंच चुके हैं अब जहां से अगर एक कदम दूर है फाइनल की ट्रोफी के लिए तो बैंगलूरू भी जीतना चाहेगी दोस्तों ठीक है पिच रुपोर्ट की अगर बात करूं तो पहले भी बता रखी है कि स्पिनर जहां पर अच्छा काम करते हुए नजर आते हैं और फास्ट बोलिंग भी जो क्वाल्टी फास्ट बोलर है वो जहां पर अच्छा करते हुए नजर आते हैं दोस्तों ठीक है अब दोस्तों जहां पर बात करेंगे न कि इस मैच में क्या हो सकता है दखो जैसा कि मैंने आपको अल्डेडी बता दिया है दोस्तों कि जो आपकी टीम से हैं जैसे ओपनर जोड़ी कौन सी है मेगल एनिंग और शिफाली बर्मा की ओपनिंग जोड़ी है ठीक है तो मेगल एनिंग और शिफाली बर्मा की अगर ओपनिंग जोडिया है तो इनको अगर एक बार आउट कर दिया RCB ने तो कहीं न कहीं जो है अच्छा होने बाला है दोस्तों यह बात ध्यान में रखना तो दोस्तों जहां पर बात करेंगे देखो रिचा गोश है आपको बिगड कीपिंग सेक्षन में आपको रिचा गोश देखने को मिलने वाले है तो सबकी पसंद क्या होने वाले है अब तानिया बाटिया को तो कोई लेने नहीं बाला ठीक है क्यों क्योंकि इसका एक तो बैटिंग ओर काफी नीचे है दूसरा अगर हम पॉइंट्स की बात करे मैंने क्यों बोला है दिल्ली के लिए मेगलेनिंग मेगलेनिंग इंपोर्टन है दोस्तो शिवाली वर्मा इंपोर्टन है इस मैच में काफी जादा रोडरिक्स इंपोर्टन है इस मैच में दोस्तो ठीक है जहां पर बात करेंगे आप मंधाना के साथ जा सकते हो मंधाना भ पाकिया अगर आपको मंदाना को नहीं लेना है तो आप जहां से डिवाइन को भी ले सकते हो जो की आपको जहां पर अच्छे ओबर्स करवाती हुई नजर आएंगी दोस्तों ठीक है बोलिंग की अगर बात करें तो रेंड को असिंग ठाकोर विल्कुल फ्लोप चल रही है ठ ठीक है शीखा पांडे जहां पर अच्छा कर रही है तो देखो बोलिंग तो दिल्ली के पास भी अच्छी है जैसे शीखा पांडे रादा जादव ठीक है रिडडी ठीक है तो जे कुछ प्लेयर्स हैं जो अच्छा करके जा सकते हैं बाकि अगर आपको आल रॉंडर को ही ल लेना पड़ेगा अगर रिस्क लोगे तबी जहां पर अच्छा कर पाओगे जहां फिर आपने मोलिनेक्स को ड्रोप किया और जहां पर आपने दो बोलर ले लिए रादा जादब और जहां से आपने जो ट्राइ किया श्रेंखा पाटिल को दोस्तों ठीक है फिर आपने इस त कर लेना है पाटिल की जगह पर आप फिर रेडडी को भी ले सकते हो जाप फिर शिखा पांड्र को भी लेकर चल सकते है दोस्तों ठीक है ये भी आप ध्यान में रख सकते हो तो आपड़ेंड करेगा टोसकों जीतरा है और कोन कब पहले बैटिंग कोन कर रहा है सेकंड बैटिंग कोन कर रहा है उसी साब से आपको एडजस्ट करना पड़ेगा दोस्तों ठीक है ध्यान में रखना इस बात को कैप्टन सी की बात करें तो मैग लैनिंग मेरी कैप्टन रहेगी मैं दिल्ली को विन कर रहा हूँ कहीं न गई तो दिल्ली की साइट से मेरी टीम रह सकती है माग लैनिंग अगर दिल्ली जित रहा है न तो इसका मतलब माग लैनिग और शिपाली बर्मा रोडरिक से जे तीन-चार प्लेयर चल रहे हैं करके चल सकते हो दोस्तों तो इस तरह कि कुछ टीम में रहेगी बाकि दोस्तों जही टीम उठाकर नहीं लगानी है मैं आपको हमेशा से जही बोलता है ठीक है अपने मांड से लगाओ मैं आज को इंजोए करो कोई भी स्ट्रेस लेने की जूरत नहीं है आपका जही करियर नही में जो आप विल्कुल इस ड्रीम लाइमन के चकर में मिस कर देते हो ठीक है ध्यान में रखना इस बात को बाकि दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा है वीडियो को लाइक करना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना मिलते है नेक्स्ट वीडियो में बाई गाईज टेक क्या कि दूख भाईन के मिलते हैं अगा है ने कर दो की कर दो है वीडियो